नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबी का आप देख रहे हैं जी रादिस्थान का डिजिटल बुलिटिन और मैं हूँ आपके साथ मनी शर्मा शादियों के सीजन में सोने चांदी का मिजास गर्म है और इसकी कीमतों में लगतार इजाफा हो रहा है इस बीच कारोबारी सब्ता के दूसरे दिन भारतिय सर्राफा बाजार में सोने की कीमत में गरावट के साथ ही कारोबार शुरू हो गया हलाकि चांदी की कीमतों में तेजी का सिलसला लगतार जारी है बारतिय सराफ़ बाजार में 13 दिसंबर 2022 को सोने और चांदी के नई रिट जारी हो गए है कारोबारी सब्ता के दूसरे दिन बंगलवार को सोने के भाओं में गिरावट आई है जबकि चांदी के दाम में इजाफा हुआ है कीमत में गिरावट के बाद सोना 54,000 के करीब पहुँच चुका है और चांदी का दाम बढ़ने के बाद 69,000 पर पहुँच चुका है इस समय देश में शादियों का सीजन चल रहा है और इस सीजन में कीमती आभूशन के मांग लोगों के बीच अधिक रहती है अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको इबेच दे साफधान फ्रीडम आपको डाउनलोड करें बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए सोने और चांदी के दाम कभी घटते हैं तो कभी बढ़ते हैं ऐसे में ग्रहक इसकी खरिदारी को लेकर संशय में बने रहते हैं लोग समझ नहीं पा रहे कि कब उनके लिए सोना चांदी खरिदना फायदे मन रहेगा वही सराफा बाजार के जानकार कह रहे हैं कि अभी लोगों के पास सस्ते में सोना और चांदी खरिदने का अच्छा मौका है क्योंकि आने वाले दिनों में सोने के सास्ता चांदी की कीमतों में और जादा तेज़ी आपको नजर आएगी और दोनों नए रिकॉर्ड या बना सकते हैं सराफा बाजार से मिले जानकारे की मताबिक आज 24 कैरेट सोने के भाव 100 रुपे सस्ता होका है चौवन हजार चार्सोनब्य रुपे प्रति दस ग्राम पर आचुका है और 22 कैरेट सोने का भाव भी 100 रुपे सस्ता होकर 49,950 रुपे प्रति दस ग्राम पर पहुंच चुका है अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको ही बेच दें सावधान फ्रीडम आपको डाउनलोड करें बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए